जो है इंडिया में बर्ड का नंबर जो है वो कंटिन्यूअसली डिक्लिनेशन पे है, घट रहा है। इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स के चलते लगातार ये नंबर घटते चले जा रहे हैं। India's bird population declines significantly, vulture hit hardest. और जितने भी बर्ड का नंबर घटा है उसमें जो सबसे जो ड्रास्टिक चेंज है, जो डराने वाला आंकड़ा है, वो वल्चर से रिलेटेड है। अब वल्चर हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए, जो वल्चर होता है ये क्या करता है कि हमारे इन्वायरमेंट में जितने भी जो जानवर हैं वो बूढ़े हो जाते हैं, मर जाते हैं या किसी बीमारी की वजह से मर जाते हैं, तो उनका कोई दाह संस्कार नहीं होता है। इंसानों का तो अलग-अलग मेथड बनाए गए हैं जिसमें उनका दाह संस्कार किया जाता है, लेकिन जानवरों की जब मृत्यु होती है तो उनका कोई ऐसा सिस्टम नहीं है। तो आखिर अगर वो हमारे अर्थ के सरफेस पे रहेंगे तो उससे बीमारियाँ होंगी, मिट्टी जो है प्रदूषित होगा, जहाँ मान के किसी जल में अगर उनका डेथ हो जाता है तो पानी प्रदूषित हो जाएगा, उससे बीमारियाँ फैलेंगी और ये एक महामारी का रूप ले सकता है। जो वल्चर होता है ये क्या करता है कि उस मरे हुए ऑर्गेनिज्म को खा करके जिंदा रहता है, यानी ये हमारे लिए एक नेचुरल क्लीनर है, पूरे इन्वायरमेंट को साफ करने का इसका जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर वल्चर का नंबर पूरे तरीके से खत्म हो गया तो उस मरे हुए जानवर को खाने वाला कोई नहीं बचेगा और उससे बीमारियाँ फैलेंगी और वो बीमारियाँ इंसानों पे ज्यादा जो है खतरनाक हो सकती हैं। तो इसलिए वल्चर का नंबर बहुत घट जाना इंसानों के लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। अब देखिए क्या-क्या रिपोर्ट है इसमें। India has seen a worrying decline in its bird population over recent decade, especially between 1992 and 2002। यानी इस 20 वर्ष का जो ये पीरियड रहा है, 20 इयर्स का, इस पीरियड में जो बर्ड्स का नंबर है वो ड्रास्टिकली घटा है। और खास करके जो कुछ स्पेशल स्पीसीज हैं जैसे कि वल्चर, उसमें सबसे ज्यादा रिडक्शन इसी जो है प्रजाति में आया है, गिद्ध जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं। अब वल्चर पॉपुलेशन डिक्लाइन की अगर बात करें तो vulture in India have experience an alarming drop in number, यानी कि अब बहुत ही इसका नंबर घट चुका है। अगर अभी कुछ एक्शन नहीं लिया गया इनको बचाने के लिए तो शायद बहुत देर हो जाएगी। द व्हाइट रम्प्ड वल्चर, अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट जो है टाइप्स के वल्चर हैं जो कि इंडिया में पाए जाते हैं, आइए उनका फिगर आपको दिखा देते हैं। एक ये है आपका व्हाइट रम्प्ड वल्चर, इसका गर्दन पे देखिएगा तो यहाँ व्हाइट व्हाइट जो है ये स्पॉट बना हुआ है, इसी की वजह से इसका नाम क्या है, व्हाइट रम्प्ड वल्चर है। फिर दूसरे नंबर में ये वाला है, ये है आपका इंडियन वल्चर, ये इंडिया में ही पाया जाता है, इंडियन वल्चर।
ये हो गया। और तीसरा है आपका स्लेंडर बिल्ड वल्चर, ये है। ये भी पहले ऐसा माना जाता था, जब ज्यादा जो है इस पर रिसर्च नहीं हुई थी तो लोगों को लगता था कि ये इंडियन वल्चर का ही कोई छोटा सा प्रजाति है, लेकिन ये बिल्कुल ही अलग स्लेंडर बिल्ड वल्चर का। तो ये तीन प्रजाति जो है खास करके, और इन्हीं तीनों में जो है, इन्हीं तीनों का नंबर बहुत घटा है। आप जान के हैरान हो जाएँगे कि 98% जो है इसका नंबर घट गया है। जो आपका व्हाइट रम्प्ड वल्चर है इसका नंबर 98%, 98% का मतलब समझ सकते हैं कि पूरे तरीके से खत्म ही हो जाना। और इन दोनों का नंबर जो है, इन दोनों का नंबर 93% घट गया। तो ये बहुत ही डराने वाला आंकड़ा है, इसको बदलने की आवश्यकता है, वल्चर्स का नंबर बढ़ाने का जरूरत है। अब इसका कारण क्या है? What are the main causes of vulture decline? आखिर क्यों इस तरीके से? क्योंकि इसका तो कोई शिकार नहीं करता है। जंगली जानवरों में जैसे बाघों का नंबर घटा था तो उसमें एक कारण था कि लोग उसका शिकार करते हैं, लेकिन गिद्धों का कोई शिकार तो ज्यादा करता नहीं है, तो आखिर क्यों घट गया इसका नंबर? तो देखिए, सबसे पहला कारण है फार्मास्यूटिकल इंपैक्ट। फार्मास्यूटिकल यानी कि ये मेडिसिन से जुड़ा हुआ है। अब मेडिसिन का वल्चर से क्या लेना देना है? तो एक्चुअली में होता क्या है कि हम लोग जो जानवर पालते हैं वो बीमार अगर पड़ गए तो उनको हम लोग दवाइयां देते हैं। अगर वो ठीक हुए तो ठीक, नहीं तो अगर उनकी डेथ हो गई तो डेथ होने के बाद भी उनके बॉडी में जो मेडिसिन्स हैं वो रह जाते हैं, और डेथ होने के बाद हम लोग उसको ओपनली फेंक देते हैं। वल्चर का काम ही है कि जो है जितने भी डेड एनिमल है उनको खाएगा, तो खाता है तो वो दवाइयां उनके शरीर में चली जाती हैं वल्चर के शरीर में, और इसके वजह से उनकी डेथ हो रही है। तो सबसे पहला कारण तो ये है। दूसरा कारण है कार्कासेस पॉइजनिंग। कार्कस मतलब होता है कि मरे हुए जानवर का शरीर को कार्कासेस कहा जाता है। तो जो मरे हुए जानवर का पॉइजनिंग है, अब इसका क्या मतलब है? तो देखिए होता क्या है कि जहां कहीं भी भेड़िया या लोमड़ी इन सब का नंबर ज्यादा होता है तो उनको मारा जाता है क्या, ताकि जो है वो ज्यादा आतंक नहीं फैला पाए। तो उनको मारने के लिए क्या किया जाता है कि जो डेड एनिमल होते हैं, जो भी डेड एनिमल मरा हुआ जानवर होता है, उसके शरीर पे क्या कर दिया जाता है कि पॉइजन डाल दिया गया, ताकि भेड़िया वगैरह भी मरे हुए जानवर को ही खाता है। अब पॉइजन जो है इस पर डाल दिया गया तो भेड़िया तो खाएगा तो ठीक है, वुल्फ खाया कोई दिक्कत नहीं है, फॉक्स खाया कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वल्चर इसको भी खाता है, क्योंकि वल्चर का भी काम है मरे हुए जानवर को खाना, लेकिन वल्चर पे ये हार्मफुल है। मारता तो इनको भी है लेकिन इसके साथ वल्चर को भी ये वल्चर का भी जान ये ले लेता है। तो दूसरा बड़ा कारण ये है। तीसरा कारण है इलेक्ट्रोक्यूशन। ये क्या है, हम लोग हाई वोल्टेज तार हर जगह फैलाए हुए हैं, उसका कवरिंग नहीं किया होता है, और वल्चर का साइज बड़ा होता है। जब वल्चर किसी तार पे बैठता है और वो अपना पंख फैलाता है और गलती से अगर उसका कनेक्शन न्यूट्रल और लाइव वायर में हो जाता है तो इसके वजह से उनको शॉक लगता है और उनकी डेथ हो जाती है।
और सबसे अंतिम कारण है हैबिटेट लॉस, उनके रहने के जगह का बहुत नुकसान हुआ है। वल्चर कहाँ रहते हैं? तो मेनली ग्रास लैंड में, ओपन एरिया जहाँ होता है, जहाँ जो है मतलब जंगल वगैरह ज्यादा में ये नहीं रहते हैं, ओपन एरिया में रहते हैं। तो अब धीरे धीरे जो है हम लोग क्या करते जा रहे हैं, ओपन एरिया में अपना बिल्डिंग इंडस्ट्री सब बना ले रहे हैं, तो इनके रहने का जगह खत्म होते चला जा रहा है, जिसके वजह से जो है इनका जो है लाइफ मतलब साइकिल सही तरीके से नहीं चल पा रहा है और ये मर जा रहे हैं, इनकी मृत्यु हो जा रही है। तो ये सारा कारण है जिसकी वजह से वल्चर का नंबर कंटिन्यूअसली भारत में घट रहा है। तो इस पे जरूर जो है फोकस करने की आवश्यकता है। इतना बड़ा नंबर अगर होगा चेंज होने का, घट जाने का वल्चर्स का, तो ये हमारे लिए बहुत ही खतरनाक आगे चल के साबित हो सकता है।